हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चार नुश्खे में हम उप्चार नुश्खे चैनल में रोजाना एक लिटिस वीडियो अबडेट करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उपचार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें 10 जुन 2021 सूरी ग्रहन चार राशयों की खुलेगी किस्मत 5 राशयों के लिए शुक 3 राशयों के लिए अशुक जाने सूरी ग्रहन का सही समय और असर जोतिशासर अनुसार साल 2021 में 10 जुन गुरुवार के दिन साल का पहला सूरी ग्रहन लगने जा रहा है जो कि जेस्ट अमावश्या के दिन लगेगा सूरी ग्रहन दोपहर 1 बच कर 42 मिनट से शुरू होकर शाम 6 बच कर 41 मिनट पर समाप्त होगा ग्रहन विरश रासी में लगेगा हाला कि यह ग्रहन भारत में केवल अरुनांचल प्रदेश में आंशिक रूप से ही दिखाई देगा इसलिए इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा जोतिशनुसार जब भी ग्रहन की स्थिती बनती है तब इसका सभी 12 राशियों पर कुछ न कुछ प्रभाव पड़ता है तो आईए जानते हैं आपकी राशी पर इस ग्रहन का क्या प्रभाव पड़ेगा मेश रासी मेश राशी के जातकों के लिए यह ग्रहन शुब रहेगा कारेश तल पर धहरी से काम लें विदेश से लाब के योग बन सकते हैं और सफलता के नए अफसर मिलने की संभावना है टेक्नलोजी से जुड़े जातकों के लिए समय लाब दायक रहेगा विरिश रासी जोतिश अनुसाय सूरी ग्रहन विरिश रासी में ही लगेगा जिस कारण इस राशी के जातकों को स्वास का बेहत खास खयाल रखनी की जरूरत है नेगेटिविटी से खुद को बचाएं कारे सल पर धहरी से काम करें वित्ति मामलों में सोच समझ कर ही कोई फैसला ले मिथुन राशी इस राशी के जातकों के लिए ये सूरी ग्रहन बहुत ही बहतर परिणाम लेकर आएगा खास तोर पर कलाव, मीडिया वर टेक्नलोजी आदी छेतरों से जुड़े लोगों के लिए समय शुब है वाणी पर नियंतरन रखें और वाद विवाद से बचें करकराशी करकराशी के जातकों के लिए आने वाला ये हग्रहन काफी शुब रहेगा जोतिश अनुसार इस समय अगर आप अपने काम पर अधिक फोकस करें तो आपको निश्चा ही लाव होनी की संभावना है नौकरी व्यापार में अच्छे परिणाम मिलने के साथ ही धनलाब के भी योग है सेहराशी सेहराशी के जातकों के लिए भी समय शुब है रिस्तों में मजबूती आएगी योजना बना कर किये कारियों में सफलता के योग हैं परिवार का सही योग आपके आर्थिक पक्ष को मजबूत करेगा परिवार के साथ समय विताएंगे कन्या राशी कन्या राशी के जातकों के लिए सूरी ग्रहन का प्रभाव सामानी रहेगा सूरी ग्रहन के प्रभाव के चलते आपको सेहत का खास खयाल रखना होगा जलबाजी में कोई भी फैसला लेने से बचे नौकरी और व्यापार में अधिक महनत की जरूरत होगी तुला राशी तुला राशी के जातकों के लिए सूरी ग्रहन सामानी फल देने वाला होगा हाला कि धनप्राप्ती और सफलता के अच्छे संकेत है फिजूर खर्चों से बचे करियर से जुड़े मामलों में परिवार की सला काम आ सकती है व्रिष्चिक राशी ये ग्रहन ब्रिष्चिक राशी के जातकों के लिए सामानी रहेगा इस समय आपको अतिरिक्त जिम्मेदारियां मिल सकती है वर्कलोड बढ़ने से आप थोड़ा चिर्चिरे हो सकते हैं क्रोथ पर नियंत्रन रखें और धहरे से काम लें धनुराशी धनुराशी के जातकों के लिए सूरी ग्रहन शुब परिणाम लेकर आएगा समय आपके अनुकूल है कारियों में सफल्टा के योग हैं इसलिए आलस्य का त्याग कर अपने काम पर फोकस करें स्वास्तिलाब मिलेगा मकर राशी मकर राशी के जातकों के लिए भी सूरी ग्रहन शुब रहने वाला है, रुके हुए कारी गती पकड़ेंगे, इस दोरान की गई महनत के अच्छे परिणाम, मिलने के योग हैं, घर परिवार की मदद से कुछ रुके हुए काम बनने की संभावना है कुम्ब राशी के जातकों के लिए ग्रहन सामानी रहेगा, इस राशी के जातक अपनी भावनाओं को नियांतर में रखें, प्रोफेशन से जुड़े मामलों में सावधान रहने की जरूरत है, कोई भी काम इससे में समझदारी से ही करें तो बहतर रहेगा मीन राशी, मीन राशी के जातकों के लिए सूरी ग्रहन बहुत ही शुब रहने वाला है, सोचे हुए नए कारियों में विजय हासिल होने के योगे, करियर में सफलता और धनलाब की संभावना है, भागे का भरपूर सांथ मिलने से आप मांसिक और शारी रिक रूप से एनर पसंद आई हो तो आप उपचार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शियर करना ना भूलें